हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी बोर्ड परीक्षा की तैयारी भी अच्छे से चल रही होगी। तो कक्षा 10 सामाजिक विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर की सीरीज में आज हम आपकी आर्थिक विकास की समझ पुस्तक के अध्याय वैश्वीकरण एवं भारतीय अर्थव्यवस्था के महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम इससे पीछे वाले जो भी चैप्टर थे उन सभी के महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस कर चुके हैं। उसकी प्लेलिस्ट की लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या फिर चैनल पर जाकर आप जो प्लेलिस्ट सेक्शन होता है उस प्लेलिस्ट सेक्शन में से आप उन क्लासेस को आराम से देख सकते हैं। तो बोर्ड के द्वारा जारी नवीनतम ब्लूप्रिंट के अनुसार ये चैप्टर कुल 5 नंबर का चैप्टर है। कितने नंबर का चैप्टर है? 5 नंबर का, जिसमें से एक वस्तुनिष्ठ यानी अवश्य वाला प्रश्न 1 नंबर का, एक रिक्त स्थान वाला प्रश्न 1 नंबर का, एक अति लघु उत्तरात्मक प्रश्न 1 नंबर का और एक लघु उत्तरात्मक प्रश्न 2 नंबर का पूछा जाएगा। कुल मिला के 4 प्रश्न पूछे जाएंगे और कितने नंबर के होंगे? 5 नंबर के। 3 छोटे प्रश्न और एक 2 नंबर का लघु उत्तरात्मक प्रश्न। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, विभिन्न देशों के बीच परस्पर संबंध और तीव्र एकीकरण की प्रक्रिया क्या कहलाती है? विभिन्न देशों के बीच में परस्पर संबंध और तीव्र एकीकरण की प्रक्रिया किस नाम से जानी जाती है? तो उसे कहा जाता है वैश्वीकरण। दूसरा है, वैश्वीकरण और प्रतिस्पर्धा के दबाव में सबसे अधिक प्रभावित कौन हुए हैं? वैश्वीकरण और इस प्रतिस्पर्धा के जमाने में सबसे अधिक प्रभावित कौन हुआ है ये आपको बताना है। तो सबसे ज्यादा प्रभावित हुए हैं वो हुए हैं श्रमिक। तीसरा, विदेशी व्यापार किनके मध्य होता है? नाम से पता चल रहा है विदेशी व्यापार, यानी दो देशों के मध्य होने वाले व्यापार को विदेशी व्यापार कहा जाता है। चौथा, एक ऐसा संगठन जिसका उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को उदार बनाना है। एक ऐसा संगठन जिसका मुख्य उद्देश्य क्या है कि जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार है उसको उदार बनाना है, यानी अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की प्रक्रिया को सरल बनाना है। ठीक है, तो इसका उत्तर होगा विश्व व्यापार संगठन। फुल फॉर्म क्या है? विश्व व्यापार संगठन, इंग्लिश में W T O short form, World Trade Organisation. पांचवा है, वैश्वीकरण से सर्वाधिक लाभान्वित हुए हैं। वैश्वीकरण की वजह से सबसे अधिक लाभ किसे हुआ है? तो वो लाभ हुआ है, वैश्वीकरण की वजह से सबसे अधिक लाभ हुआ है धनी वर्ग के उपभोक्ताओं को। किसको लाभ हुआ है? जो धनी वर्ग के उपभोक्ता है उनको सबसे अधिक फायदा हुआ है। छठा, फोर्ड मोटर्स कंपनी किस देश की बहुराष्ट्रीय कंपनी है? फोर्ड मोटर्स कंपनी ये कौन से देश की बहुराष्ट्रीय कंपनी है? तो ये अमेरिका की है। कहां की है? अमेरिका की।
आगे बात करें आपके महत्वपूर्ण रिक्त स्थान की पूर्ति वाले प्रश्न। पहला प्रश्न है, बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा किए गए निवेश को खाली जगह निवेश कहते हैं। तो उसे कौन सा निवेश कहते हैं? उसे कहते हैं विदेशी निवेश। बहुराष्ट्रीय कंपनियों के द्वारा किए जाने वाले निवेश को विदेशी निवेश कहा जाता है। आगे दूसरा, खाली जगह में तीव्र उन्नति ने वैश्वीकरण की प्रक्रिया को क्या कर दिया है? उत्प्रेरित किया है। खाली जगह में तीव्र उन्नति ने वैश्वीकरण की प्रक्रिया को क्या किया है? उन्नत किया है। ये आगे लिखा हुआ है, उन्नत किया है। तो कौन सी प्रक्रिया ने या किसकी उन्नति में? जो तकनीकी है उस तकनीकी की तीव्र उन्नति में, यानी जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ी है तो उस टेक्नोलॉजी में तीव्र उन्नति की वजह से जो वैश्वीकरण की प्रक्रिया है वो भी बहुत तेजी से क्या हुई है? बढ़ी है। तो यहाँ पर क्या आएगा? तकनीकी। क्या आएगा? तकनीकी। ठीक, आगे बात करें, तीसरी खाली जगह है कि परिसंपत्तियों की खरीद में व्यय की गई मुद्रा खाली जगह कहलाती है। परिसंपत्तियों की व्यय में या जो खरीद में व्यय की गई जो मुद्रा है वो मुद्रा किस नाम से जानी जाती है? तो उसे कहा जाता है निवेश। क्या कहा जाता है? निवेश कहा जाता है। चौथा, सरकार द्वारा व्यापार से अवरोधों अथवा प्रतिबंधों को हटाने की प्रक्रिया क्या नाम से जानी जाती है? वो प्रक्रिया कहलाती है उदारीकरण। यानी व्यापार को सरल बनाने के उद्देश्य से जो उसमें छूट दी जाती है, जो उसमें नियम कायदों में ढील दी जाती है, वो कहलाता है उदारीकरण। पांचवी खाली जगह है, खाली जगह का मुख्य उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के तौर तरीकों को सरल बनाना है। इसका मुख्य कार्य है डब्ल्यूटीओ का, विश्व व्यापार संगठन का जो मुख्य कार्य है वो है विदेशों के बीच में, यानी दो देशों के बीच में होने वाले व्यापार को सरल बनाना है ताकि ज्यादा से ज्यादा आयात और निर्यात हो सके। छठा, भारत की बहुराष्ट्रीय कंपनी रैनबैक्सी का संबंध खाली जगह के उत्पादन से है। किससे संबंधित है? तो इसका संबंध है दवाइयों के उत्पादन से। किससे संबंधित है? दवाइयों के उत्पादन से। आगे बात करें आपके अति लघु उत्तरात्मक प्रश्न। पहला प्रश्न है, भारत में कार्यरत दो बहुराष्ट्रीय कंपनियों के आपको नाम बताने हैं। तो पहला नाम है बच्चों हिंदुस्तान लीवर लिमिटेड और दूसरा नाम है आपका कोका कोला। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या दो, विदेशी निवेश किसे कहा जाता है? तो बहुराष्ट्रीय कंपनियों के द्वारा किए गए निवेश को क्या कहा जाता है? विदेशी निवेश कहा जाता है। बहुराष्ट्रीय कंपनियों के द्वारा किए गए निवेश को विदेशी निवेश के नाम से जाना जाता है।
तीसरा है, वैश्वीकरण किसे कहते हैं? प्रश्न क्या है? वैश्वीकरण किसे कहते हैं? तो विभिन्न देशों के बीच परस्पर संबंध और तीव्र एकीकरण की जो प्रक्रिया है वही कहलाती है वैश्वीकरण। विभिन्न देशों के बीच में परस्पर संबंध और तीव्र एकीकरण की प्रक्रिया वैश्वीकरण के नाम से जानी जाती है। चौथा प्रश्न है, बहुराष्ट्रीय कंपनी किसे कहते हैं? नाम से पता चल रहा है बहुराष्ट्रीय कंपनी, यानी वह कंपनी जो एक से अधिक देशों में उत्पादन पर नियंत्रण अथवा अपना स्वामित्व रखती है, उसे बहुराष्ट्रीय कंपनी कहा जाता है। ऐसी कंपनी जो एक से अधिक देशों में उत्पादन पर नियंत्रण और क्या रखती है, स्वामित्व रखती है, उसे कहा जाता है बहुराष्ट्रीय कंपनी। पांचवा है, निवेश क्या है? पांचवा प्रश्न है, निवेश क्या है? तो परिसंपत्तियों जैसे भूमि, भवन, मशीन और अन्य उपकरणों की खरीद में, यानी उनको खरीदने में जो व्यय की गई मुद्रा होती है उसको कहते हैं निवेश। जब हम कोई परिसंपत्तियों की खरीदारी करते हैं तो उसकी खरीदारी में निवेश किया गया जो मुद्रा है, जो रुपए हैं, वो कहलाता है निवेश। छठा, व्यापार अवरोधक से क्या अभिप्राय है? व्यापार अवरोधक, अवरोधक का मतलब होता है रुकावट। तो विदेशों से होने वाले, विदेशों से होने वाले आयात पर लगने वाले प्रतिबंध व्यापार अवरोधक कहलाते हैं। विदेशों से जो होने वाला आयात होता है अलग-अलग चीजों का, यानी विदेशों से चीजों को खरीदा जाता है तो उन चीजों पर अलग-अलग तरह के प्रतिबंध लगते हैं, उन्हें कहा जाता है व्यापार अवरोधक। जैसे आयात कर और कोटा, ये क्या है? ये व्यापार अवरोधक है। आगे बात करें आपके लघु उत्तरात्मक प्रश्न, जो कि दो नंबर का आपका एक प्रश्न पूछा जाएगा। प्रश्न है आपके सामने, भारत में वैश्वीकरण के किन्हीं दो प्रभावों को समझाइए। भारत में वैश्वीकरण के कारण दो जो प्रभाव देखने को मिले हैं उनको हमें समझाना है। पहला है, वैश्वीकरण में भारतीय उत्पादकों को वस्तुओं और सेवाओं के अनेक विकल्प मिले हैं तथा भारतीय उपभोक्ताओं को कम कीमत पर अच्छी गुणवत्ता वाली वस्तुओं की क्या होती है, प्राप्ति होती है। पहला तो ये कारण प्रभाव दिखने को मिला। दूसरा, उपभोक्ता को विश्व स्तरीय वस्तुएँ और सेवाएँ क्या हुई है, उपलब्ध हुई है। उपभोक्ताओं को विश्व स्तर पर बनने वाली वस्तुएँ और सेवाएँ क्या हुई है, आसानी से उपलब्ध हुई है। और दूसरा प्रभाव है, वैश्वीकरण के फलस्वरूप भारत में विदेशी निवेश बढ़ा है, जिससे देश में उत्पादन और रोजगार दोनों में क्या हुई है, बहुत ज्यादा वृद्धि हुई है। तो ये दो प्रभाव भारत में देखने को मिलते हैं वैश्वीकरण के कारण। दूसरा प्रश्न कि भारत में बहुराष्ट्रीय कंपनियों की भूमिका को स्पष्ट कीजिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। पहला प्रभाव क्या देखने को मिला, विदेशी निवेश में वृद्धि।
इससे क्या हुआ है? उद्योग धंधों की स्थापना हुई है, जिससे भारत में निवेश बढ़ा है। दूसरा, बहुराष्ट्रीय कंपनियों के ज़रिए नवीन तकनीक का क्या हुआ है? भारत के अंदर आग, आगमन हुआ है। ये कंपनियाँ नवीन तकनीकों का उपयोग करती है, जिससे श्रम और समय दोनों की क्या होती है? बचत होती है। अगला, रोज़गार में वृद्धि। नए उद्योगों की स्थापना से युवाओं को रोज़गार के कई सारे नए अवसर मिले हैं। तो ये क्या है? ये भारत में बहुराष्ट्रीय कंपनियों का योगदान अथवा उनकी भूमिका है। अगला प्रश्न है, वैश्वीकरण में सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी की भूमिका को बताइए। वैश्वीकरण में सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी की भूमिका को आपको बताना है। तो देखें, पहला है दूरसंचार सुविधाएँ। टेलीफोन, मोबाइल, फैक्स आदि को विश्व भर में एक दूसरे से संपर्क करने, सूचनाओं को तत्काल प्राप्त करने एवं संवाद करने में प्रयोग किया जाता है। ठीक है, यानी वैश्वीकरण के अंदर टेक्नोलॉजी का बहुत बड़ा योगदान है। दूसरा, कंप्यूटरों ने वैश्वीकरण को गति प्रदान की है। जीवन के लगभग प्रत्येक क्षेत्र में कंप्यूटरों का प्रवेश आज हो गया है। तीसरा, इंटरनेट से स्थितियाँ ही बिल्कुल बदल गई है। संपूर्ण विश्व की जानकारी आप घर बैठे हुए प्राप्त कर सकते हैं। यानी हम कह सकते हैं कि वैश्वीकरण में टेक्नोलॉजी का एक बहुत बड़ा योगदान है, जिसने वैश्वीकरण को इस बड़े लेवल तक पहुँचाया है और इतना कामयाब बनाया है। इसके पीछे कहीं ना कहीं टेक्नोलॉजी का ही हाथ है। तो इस तरह हमने आपके अध्याय वैश्वीकरण और आपकी भारतीय अर्थव्यवस्था की जितने भी महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी प्रश्न बन रहे थे, उन सभी को बहुत अच्छे से डिस्कस कर दिया है। उम्मीद करता हूं ये सारे प्रश्न आपकी परीक्षा के लिए उपयोगी साबित होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।